पाइप के जरिए खाना 40 लोगों को भेजा जा रहा है और इसमें मुरमुरे, साथ में चॉकलेट्स, पानी की बोतल है ताकि उनको कहीं से भी वो डिहाइड्रेट ना हो, भूखे ना रहें, इसी बात का ध्यान रखा जा रहा है। हालांकि मशीन के टूटने के बाद अब दूसरी अमेरिकन ऑगर मशीन लाई गई है और उसके जरिए एक बार फिर से खुदाई होगी, लेकिन वर्टिकल डिगिंग का भी रास्ता देखा जा रहा है। ये पानी की बोतल है, ये चॉकलेट्स हैं और उसके अलावा ये मुरमुरे हैं। चूंकि 40 के 40 वो वर्कर्स हैं जो कि अंदर टनल के काम कर रहे थे, ये उन्हीं लोगों के लिए खाना है?
जी सर।
इसमें क्या क्या है इसमें?
सर इसमें काजू भी है और पिस्ता बादाम है और किशमिश है। बाकी हमारे जो अंदर में फंसे हुए आदमी हैं उनके लिए ये पाइप द्वारा सप्लाई किया जाएगा। उनको प्रोटीन चाहिए ना सर, शक्ति चाहिए, तभी तो वो सुरक्षित रह पाएंगे।
और दवाइयाँ भी इसी पाइप के जरिए भेजी जाती है इसी के साथ?
जी, इन्हीं के द्वारा, पाइप के द्वारा ही दवाई भी भेजी जाती है। जी।
और अब ये दिन में कितनी बार इसे भेजा जाता है?
सर दिन में लमसम चार पाँच बार जाती है सर। जी।
और ये वो राशन है जिसको अंदर सप्लाई किया जा रहा है ताकि जो वर्कर अंदर फंसे हुए हैं उनको कहीं से भी खाने की कमी महसूस ना हो, डिहाइड्रेट ना हो। दवाइयाँ उनको पाइप के जरिए इसी राशन के साथ भेजा जाता है।
तो इकतालीस लोगों को टनल से बाहर निकालने के बाद सीधे वहीं पर बनाए गए मेडिकल कैंप में लाने की तैयारी है। यहीं से मजदूरों को उनकी दिक्कत के मुताबिक टनल के अंदर दवाएं भी भेजी जा रही हैं। मनीष प्रसाद की एक ग्राउंड रिपोर्ट आप देखिए।
टनल से पानी और खाने के साथ साथ मेडिसिन भी भेजी जा रही है। विटामिन सी, विटामिन डी, बीकासुल और एंटी डिप्रेसेंट टैबलेट्स भेजी जा रही हैं। उनके पैरामीटर्स को मॉनिटर करने के लिए यहाँ पर पैरामेडिक्स और डॉक्टर्स की एक्सपर्ट टीम मौजूद है। यहाँ पर छः बेड का एक हॉस्पिटल सेटअप किया गया है जिसमें ऑक्सीजन और बाकी सारा सामान है, साथ में मेडिसिन भी यहाँ पर उपलब्ध हैं। अ, सर क्या नाम है आपका?
मेरा डॉक्टर सुनील कुमार।
डॉक्टर सुनील, क्या क्या तैयारी की गई है उन लोगों के लिए जो अंदर हैं और कैसी मेडिसिन उनको भेजी जा रही है?
सर इसमें जो क्या कहते हैं दवाइयाँ है, लाइफ सेविंग ड्रग है, कुछ है। फिलहाल उनको फीवर, फीवर और उसकी किसी को कब्ज, कब्ज की दवाई भेजी जा रही है।
आ, कितने ऐसे लोग हैं जिनको, जिन्होंने शिकायत की कि उनकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है और फिर उसके बाद उनके उपचार के लिए मेडिसिन?
सर इसमें ऐसे तो तीन ही लोग हैं, तीनों लोग जिनके उपचार के लिए दवाई भेजी गई है।
हाँ।
हमारे साइकेट्रिक्स भी गए हुए थे वहाँ पर और हमारे जिला, जिला स्तर से फिजिशियन भी गए हुए थे वहाँ पर।
अब ये बता दीजिए कि इस हॉस्पिटल में जो सेटअप किया गया है यहाँ पे क्या-क्या है, ऑक्सीजन और सारे पैरामीटर्स क्या-क्या है, दवाइयाँ क्या-क्या हैं, बीपी मीटर और ये सब चीज़ें।
हमारे यहाँ, हमारे यहाँ पर बीपी, बीपी नापने की मशीन है, बीपी अपरेटस है, ग्लूकोमीटर है, ऑक्सीजन सिलेंडर है पोर्टेबल, और यहाँ पर और ये ऑक्सीजन के लिए ईसीजी मशीन है।
क्योंकि पैरामीटर्स को मॉनिटर किया जा रहा है, जो अंदर से जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक तीन ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी इनिशियली तबीयत खराब थी, लेकिन फिर उसके बाद यहाँ से डॉक्टर, साइकेट्रिस्ट और एक्सपर्ट्स की टीम को भेजा गया। अभी जो स्थिति है वो मॉनिटर की जा रही है और उसके साथ-साथ हर फर्स्ट एड से लेकर यहाँ पर इमरजेंसी सर्विसेज के तौर पर सारी सुविधाएं उपलब्ध की गई हैं ताकि 41 दिन के जब बाहर निकले तो उनका यहाँ पर प्राथमिक उपचार हो सके।